Hello students, in today's class we are going to learn fifth standard Hindi lesson number three Yogya Chunav. Students, इसमें हम देखने वाले इसका क्वेश्चन आंसर। क्वेश्चन आंसर पूरा आपके डाइजेस्ट का आप देख सकते हो। ये सारे टफ वर्ड्स की मीनिंग है। सेवा मुक्त करना यानी नौकरी से छुटकारा देना, विनती यानी प्रार्थना, सेवा भावी यानी सेवा की भावना लाना, परोपकारी का मतलब क्या होता है, दूसरों की भलाई करने वाला, हर कार्य यानी दूत या डाकिए। तो देखो ये अगर आपको आता है, कठिन शब्द के मीनिंग आ जाता है तो आपको चैप्टर अच्छे से समझ में आता है। अब हम देखते हैं यहाँ पे जो क्वेश्चन आंसर है आपका वो। स्टूडेंट्स, मुझे जो कमेंट आप कर रहे हो मैं वही आपके लिए वीडियो प्रोवाइड कर रही हूँ। डाइजेस्ट का आंसर मैं वही प्रोवाइड कर रही हूँ जो मुझे आप कमेंट में कर रहे हो, ठीक है। कमेंट में बता रहे हो कि मिस ये मुझे चैप्टर का चाहिए वीडियो। तो एक्सप्लेनेशन के सारे वीडियोज़ अपलोडेड हैं तो आप देख सकते हो सारे, ठीक है। और क्वेश्चन आंसर भी सारे के सारे अपलोडेड हैं। जो छूट गया है वही बच्चे मुझे कमेंट कर रहे हैं और वही मैं यहाँ पे वापस से बना रही हूँ। तो देखो, जगत राम ने राजा से स्वयं को यहाँ पे क्या आएगा, सेवा मुक्त करने की विनती की। दूसरा यहाँ पे देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखो और उसका आंसर यहाँ पे जितने भी अंडरलाइन किए गए हैं वो जितने अंडरलाइन वर्ड्स हैं सारे के सारे आपके आंसर्स हैं। ओके, यहाँ पे सारे देख सकते हो। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखो, वही है यहाँ पे, ये भी सब कठिन शब्द, सॉरी यहाँ पे वही फिलिंग द ब्लैंक्स वाला ही है, देख सकते हो सबका आंसर। मंत्री जगत राम सेवा मुक्त होना चाहते थे क्योंकि वे बूढ़े हो चुके थे, है ना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज नए मंत्री का चयन डैश यहाँ पे दिया गया है, तो आप देख सकते हो यहाँ पे कौन सा वाला सही है, आ, क वाला, राज दरबार में किया जाना था। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए नए मंत्री का यहाँ पे आंसर हमने देख लिया, इसका ये आंसर। कर्मवीर ने विनम्रता से कौन सा आएगा, रुपए लेने से मना कर दिया, यहाँ पे देखो आंसर है, ठीक है। वीडियो पॉज करके वर्कबुक में लिखते जाइए, आप कंप्लीट करते जाइए। सारे उम्मीदवार कर्मवीर को देखकर हंसने लगे क्योंकि उसके कपड़े कीचड़ से सने थे, यहाँ पे आंसर है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वह व्यक्ति कोई और नहीं बल्कि स्वयं मंत्री जगत राम थे, आंसर में आएगा। निम्नलिखित प्रश्नों के एक उत्तर एक एक वाक्य में लिखो। मंत्री जगत राम ने राजा से क्या विनती की? मंत्री जगत राम ने राजा से स्वयं को सेवा मुक्त करने की विनती की। राजा मंगल सेन कैसा मंत्री चाहते थे? राजा मंगल सेन जगत राम जैसा सेवाभावी, परोपकारी और ईमानदार मंत्री चाहते थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखिए, बैलगाड़ी वाला वृद्ध कौन था? बैलगाड़ी वाला वृद्ध स्वयं मंत्री जगत राम थे। कर्मवीर को राज्य का नया मंत्री क्यों चुना गया? क्योंकि उसमें मंत्री के लिए आवश्यक सारे गुण थे। यहाँ पे मैंने क्या बताया कि उत्तर आपको एक एक वाक्य में लिखना है, ठीक है, यानी आंसर इन वन सेंटेंस है। तो ये आपको जैसे यहाँ पे क्या विनती की पूछा है तो सिर्फ इतना ही नहीं लिखना है, ये पूरा आपको ऐसे सेंटेंस में लिखना है, तो ये आपको फुल मार्क्स मिलते हैं, ठीक है। अभी यहाँ पे देखिए मंगल सेन ने प्रसन्न होकर क्या कहा? तो मंगल सेन ने प्रसन्न होकर कहा कि सामान्य आदमी की पीड़ा से जो दुखी होता है, देखो यहाँ पे क्या बोला गया है, मंगल सेन प्रसन्न होकर कहा कि जो सामान्य आदमी की पीड़ा से दुखी होता है और उसे दूर करने की कोशिश करता है, वही राज्य के ऊंचे पद पर बैठने का अधिकारी होता है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित प्रश्न का उत्तर लिखो। योग्य चुनाव कहानी से क्या सीख मिलती है? तो योग्य चुनाव कहानी से यह सीख मिलती है कि चुनाव में व्यक्ति के गुणों को ही महत्व देना चाहिए, गुणी व्यक्ति ही अपने पद की प्रतिष्ठा बढ़ा सकता है। ठीक है, क्वेश्चन देखिए, कक्षा में अकबर बीरबल की कहानी सुनाओ, इस कहानी से मिलने वाली सीख बताओ। एक बार बादशाह अकबर ने मंत्री बीरबल से कहा, दिल्ली में कितने अंधे हैं, पता लगाकर बताओ। दूसरे दिन बीरबल राज दरबार जाने के रास्ते में एक चारपाई बुनने के लिए बैठ गए। राज दरबार जाते हुए अकबर ने बीरबल को देखकर पूछा, बीरबल यह क्या कर रहे हो? बीरबल ने जवाब दिया, जहाँ पनाह चारपाई बुन रहा हूँ। अगले दिन बीरबल ने बादशाह के सामने दिल्ली के अंधों की सूची पेश की। सूची में सबसे पहला नाम स्वयं अकबर का था। यह देखकर अकबर को बहुत आश्चर्य हुआ। उन्होंने बीरबल से पूछा, क्या मैं अंधा हूँ? बीरबल ने कहा, जनाब, कल आपने मुझे चारपाई बुनते देखा था, फिर भी आपने पूछा था बीरबल क्या कर रहे हो? हुजूर, ऐसा प्रश्न तो कोई अंधा ही कर सकता है। यह सुनकर बादशाह हंस पड़े। यानी सीख क्या मिली इससे? हमें अच्छी तरह देख सुनकर और सोच समझ कर ही किसी से कुछ पूछना चाहिए। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे पाठ्यपुस्तक के पृष्ठ पाँच पर बैलगाड़ी छः पर राज दरबार का चित्र देखो और कहाँ क्या हुआ वो लिखना है। तो पृष्ठ पाँच का चित्र क्या है वो यहाँ पे लिखा गया है, एक वृद्ध अपनी बैलगाड़ी में हताश सा बैठा था और उसकी बैलगाड़ी का एक पहिया कीचड़ में फंस गया था। मंत्री पद के कई उम्मीदवार वहाँ से जा रहे थे, किसी ने भी उसकी मदद नहीं की। एक युवक वृद्ध ने बैलगाड़ी का पहिया कीचड़ से निकालने की कोशिश में लगा था। पृष्ठ छः का चित्र, इस चित्र में कीचड़ से सने कपड़े पहने हुए युवक दरबार में खड़ा था। उस तभी वहाँ वृद्ध मंत्री जगतराम आ पहुँचे थे। ठीक है, तो ये आंसर रहा। अब यहाँ पे देखिए, कोष्ठक में से सही शब्द चुनकर समानार्थी शब्द लिखो। समानार्थी मतलब पता है ना, बूढ़ा यहाँ पे दिया गया है वृद्ध, तो बूढ़ा वृद्ध का क्या होगा, बूढ़ा। ठीक है, और ईमानदार, नेक, चिंता, फिक्र, चयन, चुनाव, प्रसन्न, खुश, मदद, सहायता। ओके सो स्टूडेंट्स, यहाँ पे मैंने आपको सारे क्वेश्चन आंसर बता दिया। ठीक है, सारे क्वेश्चन आंसर मैंने आपको यहाँ पे बता दिया है। कोई डाउट है तो आप ज़रूर पूछिए। ओके, और आपको कोई भी वीडियो चाहिए क्वेश्चन आंसर का या फिर एक्सप्लेनेशन का, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, आपको मिल जाएगा। ठीक है।